हाय एवरीवन, आप सभी के स्वागत करता हूं एक और न्यू वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को प्रूफ के साथ दिखाऊंगा और आप में से काफ़ी पी मेंबर्स का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि हमने कंपनी में काम किया हूँ, एक साल हो गया काम छोड़ दिया हूँ, लेकिन उस कंपनी में जो है हमने छः महीने से कम काम किया हूँ। फॉर्म नंबर 19 अप्लाई करके हमने पीएफ का पैसा निकल चुका हूँ, लेकिन अभी pf pension का पैसा क्या हम निकल सकते हैं? तो जी हाँ, आप बिल्कुल छः महीना से कम की जितना भी पीएफ मेंबर्स की सर्विस है आप उसकी पैसा निकल सकते हैं, पेंशन का पैसा आप निकल सकते हैं फॉर्म नंबर 10C apply करके। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बता दूं कि आप, आप जितने भी मैं पीएफ मेंबर्स किसी भी कंपनी में छः महीना पहले, एक साल पहले, तीन साल पहले या चार साल पहले या पाँच साल पहले आप किसी भी कंपनी में काम किए हो, छः महीने से कम सर्विस किए हो, उसका पेंशन का पैसा आपकी पीएफ अकाउंट में पड़ा हुआ है। अभी आप फॉर्म नंबर 10C apply करने के बाद आप अपना पीएफ का जितना भी पैसा बचा हुआ है आप निकल सकते हैं। तो एक भाई ने कमेंट किया है कि उनकी पीएफ अकाउंट में पेंशन का जो पैसा है साढ़े तीन हज़ार रुपये है, और एक भाई ने कमेंट किया है उनकी पीएफ अकाउंट में ढाई हज़ार रुपये है। एक भाई कमेंट किया है उनकी पेंशन का पैसा चार हज़ार रुपये है। तो आप जितने भी पीएफ मेंबर्स मेरा इस वीडियो को देख रहे हो, आपने किसी भी कंपनी में छः महीने से कम काम किए हो तो अभी आप फॉर्म नंबर 10C apply करके छः महीने से कम की जितना भी सर्विस है उनका पैसा आप निकल सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक कर देना, चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर और सबसे पहले आपको एक यूएन नंबर के जरिए पीएफ पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। और आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा PF form 10C apply करके। इसके लिए आपको ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको क्लाइम फॉर्म 31, 19, 10C and 10D पर क्लिक करना है। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। ये इस ऑप्शन से आप तीनों फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपना बैंक अकाउंट जो लिंक है आपकी पीएफ अकाउंट के साथ, सेम बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर इंटर बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर हम इंटर करेंगे। बैंक अकाउंट नंबर इंटर करने के बाद नेक्स्ट वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, येस बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा जो बैंक अकाउंट है यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है और टिक लग चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, यहाँ पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं please choose claim form type, PF withdrawal, PF advance, pension withdrawal. तो यहाँ पर नीचे हम सेलेक्ट डाउन करेंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो सर्विस है और ज्वाइनिंग डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चार दो हज़ार चौबीस और डेट ऑफ लिविंग यहाँ पर आप देख सकते हैं यानी रिजन डेट तीस छः दो हज़ार चौबीस, यानी इन व्यक्ति का जो है तीन महीना का सर्विस है। रीजन के ऑप्शन पर यहाँ पर आप देख सकते हैं रिटायरमेंट और यहाँ पर नीचे I want to apply for select claim option पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम फॉर्म नंबर टेन सी को सिलेक्ट करेंगे। टेन सी फॉर्म को सिलेक्ट करने के बाद आपको दो से तीन सेकंड वेट करना है। वेट करते ही यहाँ पर आपका जो टेन सी फॉर्म है यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ओनली पेंशन withdrawal यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट पीएफ मेंबर का जो एड्रेस है, एम्प्लॉय एड्रेस, इस एड्रेस पर पीएफ मेंबर का एड्रेस यहाँ पर आपको इंटर करना है स्टेट पिन कोड के साथ। इंटर करने के बाद यहाँ पर आप देखते हैं upload scan copy of chequebook and passbook, तो यहाँ पर चूज फाइल ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट उस ऑप्शन पर क्लिक करके आपका जहाँ पर भी आपका बैंक अकाउंट का चेकबुक या पासबुक है, पासबुक को यहाँ पर आपको अपलोड कर लेना है। पासबुक या चेकबुक की फोटोकॉपी अपलोड करने के बाद आपको नीचे स्लाइड डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक बॉक्स देखने को मिल रहा है, इस बॉक्स में आपको चेकआउट करना है। देन आपको गेट आधार ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपकी आधार कार्ड के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी रिसीव होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे जो है ओटीपी रिसीव हो चुका है और जो ओटीपी मुझे यहाँ पर आया हुआ है उस ओटीपी को कॉपी करके हम यहाँ पर इंटर ओटीपी बॉक्स पर हम पेस्ट करेंगे। Next valid OTP and submit claim option form पर क्लिक करेंगे। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो क्लेम है यहाँ पर online claim request is submitting at portal, यानी हमारा जो रिक्वेस्ट है अभी यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, तो आपको कुछ टाइम वेट कर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं OTP has been verified, e KYC updated and pension withdrawal claim form submitted successfully on unify portal, please click here to view PDF. So यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो है PF pension form ten C को यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ के साथ अप्लाई करके दिखाया हूँ। अभी तसल्ली के लिए आपको स्टेटस भी चेक करके दिखाते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट ट्रैक स्टेटस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं ऑनलाइन क्लेम स्टेटस और यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल जाएगा ट्रैकिंग आईडी। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा form type, form ten C यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें देखने को मिल रहा है सबमिट एट पोर्टल। कब हमने अप्लाई किया, 6 सितंबर 2024 एक बज के चौदह मिनट में। दोपहर को हम 6 तारीख सितंबर को ये फॉर्म को अप्लाई किया हूँ और आज 6 तारीख है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंड टू फील्ड ऑफिस, यहाँ पर आपको खाली देखने को मिल रहा है। और साथ में यहाँ पर करंट स्टेटस में आप देखने को मिल रहा है online claim submit at portal. Next यहाँ पर आपको बगल में देखने को मिल रहा है व्यू पीडीएफ। तो व्यू पीडीएफ के नीचे एक आइकॉन देखने को मिल रहा है, इस आइकॉन पर हम क्लिक करेंगे, आपके पास एक रिसीविंग डाउनलोड हो जाएगा। इस डाउनलोड पर आपको पूरा डिटेल्स रहेगा, ये नंबर, साथ में पीएफ मेंबर का नाम, पीएफ मेंबर का बैंक अकाउंट, पूरा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने कौन सा फॉर्म अप्लाई किया है, यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। आपका bank account details, UAN number, mobile number, सब कुछ यहाँ पर देखने को सो, इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया हूँ इन व्यक्ति ने जो है उस कंपनी में तीन महीना की सर्विस किया है। तीन महीना सर्विस का जो पेंशन का पैसा है टेन सी फॉर्म अप्लाई करके इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको यकीन हो गया होगा कि आप अभी आप छह महीने से कम की सर्विस का पैसा निकल सकते हैं फॉर्म नंबर 10c apply करके। तो यही एक जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करना था और I hope ये वीडियो में आपको गुड न्यूज मिला है। तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक अपडेट के साथ।